तो भैया नमस्कार, स्वागत है आपका Galaxy Teacher's Classes पे, जहां पे हम बात कर रहे हैं अगस्त में होने वाले CTET परीक्षा को लेकर। और मैं आपके समक्ष हिंदी विषय से संबंधित समस्त प्रश्नों के साथ उपस्थित हो रही हूं। और हम बात कर रहे थे रसों के बारे में। इसके पहले की क्लास में मैंने रस, रस के अंग कौन-कौन से हैं उन पे चर्चा की थी और रसों पे प्रश्न कौन-कौन से बन सकते हैं इसकी बात चल रही थी। चूंकि हम रस के अंगों की बात कर रहे थे तो मैंने आपको चार अंग बताए थे और उन चार अंगों के नाम बताए थे, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव और अस्थाई भाव। ये क्या होता है, इसका प्रयोग कैसे करते हैं, इनकी बात आपने देखा था और ये प्रश्न कैसे बनते हैं हमने इसकी बात की थी। आज हम बात करेंगे कि जब हमने विभाव की बात की तो विभाव का क्या कोई भेद है, क्या उसके कोई प्रकार हैं, क्या वो प्रश्न बन सकते हैं, इस पे बात करेंगे। क्या अनुभाव के कोई प्रकार हैं, क्या उनका कुछ भेद है, कुछ और नाम है जिसको हमको जानना जरूरी है जो प्रश्न रूप में आ सकता है, या फिर संचारी भाव को हम क्या किसी और नाम से जानते हैं या उसके प्रकारों से संबंधित प्रश्न हो सकते हैं। या अस्थाई भाव, चूंकि रसों के प्रकार में अस्थाई भाव का होना उतना ही जरूरी है जैसे रस में भाव का होना, अर्थात अस्थाई भाव और रस दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। तो उनकी संख्या के साथ कैसे रस और अस्थाई भाव एक दूसरे को व्यक्त करते हैं इसकी हम चर्चा करेंगे। तो आज हम उसके आगे बात कर रहे हैं और उसके अंतर्गत हम बात करेंगे सब सर्वप्रथम अनुभाव की। अनुभाव से पहले विभाव शब्द था जिसके बारे में कल मैंने बोला था, तो एक बार फिर से मैं उसको कर देती हूँ। चूंकि विभावों की बात की थी और विभाव अर्थात रस के होने के कारण, इसके दो भेदों की मैंने बात की थी और वो दोनों भेद कौन-कौन से थे, आपका था उद्दीपन और आलंबन। आलंबन और उद्दीपन, इसके दो भेद, ठीक है। और मैंने बताया भी था आपको कि आलंबन कौन हो सकता है और उद्दीपन कैसे उस रस को व्यक्त करने का और साधन होता है। तो आलंबन के दो भेद थे जिसको हमें आश्रय और विषय के नाम से जानते हैं। अब बच्चों प्रश्न क्या बनता है ये आपको ध्यान रखना है। अगर पूछ लिया आपसे कि इनमें से विषय रस के किस अंग का भेद है, तब आपका उत्तर होगा कि विभाव के आलंबन का। या प्रश्न पूछ लिया कि उद्दीपन नामक जो भाव है वो किसके अंतर्गत आता है, तो आपका उत्तर होगा विभाव। या अगर प्रश्न पूछ लिया गया विभाव कितने प्रकार के होते हैं, तो आपका उत्तर होगा दो। तो ये प्रश्न रूप में कैसे ये चार शब्द आएंगे इनकी हमने जानकारी ले ली कि विभाव पूछा गया तो विभाव क्या है, जो रस के उत्पन्न होने का कारण, ठीक है ना। क्योंकि कुछ चीजें आपके मन में है उनको आपके मन में आने तक उस भाव के उत्पन्न होने में जो उद्दीपन है और जिसमें वो भाव उत्पन्न हो रहा है, एक होगा आश्रय जिसके मन में वो रस उत्पन्न होगा और जिसके कारण उत्पन्न होगा। तो ये सब मिलके क्या बना रहे हैं? विभाव को व्यक्त करते हैं। अब चूंकि रस आपके मन में आ चुका है, जैसे मान लीजिए मुझे हंसी आ रही हो या आपको हंसी आ रही हो, तो हंसी आपके मन में आएगी तो आप क्या बन जाओगे? विभाव। विभाव का क्या बन जाओगे? आलंबन। और आलंबन में आश्रय आप रहोगे और विषय कोई और रहेगा, विषय कुछ और रहेगा। तो कैसे हम विभाव में आएंगे? और ये चार प्रश्न में तब्दील होगा। विभाव अर्थात रस के उत्पन्न होने का कारण। अगला प्रश्न विभाव के भेद, उत्तर दो, आलंबन उद्दीपन। तीसरा प्रश्न आश्रय किसके अंतर्गत आता है, तो आपका उत्तर होगा आलंबन। उद्दीपन तो उसका उत्तर विभाव। ये आपके चार से पांच प्रश्न इस एक शब्द से बन सकते हैं। अगले पे अगर हम चलें तो उससे बनने वाले प्रश्न क्या-क्या हो सकते हैं। अनुभाव का अर्थ, तो अनुभाव आपके मन में उत्साह रस आया, उत्साह उत्पन्न हुआ पढ़ने को लेकर, तो आपने क्या किया, उसके वजह से क्या-क्या कुछ किया, वो आपके अनुभाव होंगे। अब उन अनुभावों को चार भागों में बांटा। चार भाग कौन-कौन से? पहला है सात्विक, जो सब में एक जैसे उत्पन्न होंगे। आठ प्रकार याद रखने की जरूरत, क्योंकि प्रश्न इसमें से पूछे जाते हैं। कई बार पूछा गया है प्रश्न कि स्तंभन या कंपन या वैवर्ण्य ये किस भाव के अंतर्गत आते हैं, तो आपका उत्तर होगा सात्विक अनुभाव के अंतर्गत। उत्तर देना है तो आठ शब्दों को याद रखना है। स्तंभ, कंपन, वैवर्ण्य। वैवर्ण्य का मतलब जब आपका डर से मुख पीला हो जाए, लाल हो जाए, या फिर लज्जा से हो जाए, या रोमांच से हो जाए, जब हमारे चेहरे की भाव भंगिमा चेंज होती है, बदलती है, तो उसको वैवर्ण्य होना कहते हैं। स्वरभंग, जब आप डरते हैं तो बोलने में आपको लड़खड़ाहट होती है, नहीं बोल पाते हैं। आप बहुत खुश होते हैं, खुशी में होते हैं, तब भी आपके स्वरभंग होता है। मतलब बोलने में जो आप प्रॉपर तरीके से बोल सकते हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ कमी हो जाए, उसको स्वरभंग कहते हैं। अश्रु, हम बहुत खुश हों तब भी आंसू आते हैं और बहुत दुखी हों तब भी आंसू आते हैं। तो ये आपका पांचवा हो गया। प्रलय, प्रलय का मतलब जब हम बहुत दुखी होते हैं, खास करके जब हम बात करेंगे शोक की, जब करुण रस की बात होती है तो जहां पे बहुत ज्यादा कोई रोता हुआ दिखे तो ऐसा लगता है कि उसकी रोने की वजह से, तो ये अतिशयोक्ति होता है, तो प्रलय आपका उसमें आएगा। स्वेद, पसीना, अति उत्साह में आप परीक्षा देने जाते हैं, बहुत बार आपके हथेलियों में पसीना होने लगता है, वो क्या है? अनुभाव है आपका, डर की वजह से कि परीक्षा में कैसा हम करने वाले हैं, तो वो जो पसीना, जो स्वेद है, वो आपके अनुभाव को दिखाता है। अगला है रोमांच, अति उत्साह, आप सबके सब उत्साहित हैं, क्यों? क्योंकि अगस्त में होने वाली परीक्षा में आपको ही अध्यापक बनने की डिग्री मिलने वाली है। तो रोमांच जो होता है वो सबके सब सात्विक अनुभाव के अंतर्गत आते हैं। आठों से प्रश्न बन सकते हैं, कोई भी शब्द हो, वो स्तंभ, कंपन, वैवर्ण्य, स्वरभंग, अश्रु, प्रलय, रोमांच, ये जब भी शब्द आएंगे ये किसके अंतर्गत आएंगे? सात्विक अनुभाव। उत्तर क्या होगा? सात्विक अनुभाव। तो आपका उत्तर आपको मिल जाएगा। अगला है कायिक। कायिक का मतलब काया, काया धन इक प्रत्यय लगा के हमने शरीर के अर्थ में इसको व्यक्त किया है। तो कायिक आपके शारीरिक परिवर्तन जो दिखते हैं। सात्विक आपके अंतर मन का बात है जो आपको दिखे, महसूस हो, लेकिन कैसे हुआ है दिखाई न दे। कायिक में आपका दौड़ के भागना, गले लग जाना, कुछ और व्यक्त करना, ये क्या होता है? शारीरिक आपके परिवर्तन जो आप शरीर से, हाथ पैर से करते हैं, वो कायिक। वाचिक की मैंने बात की थी, जब आप अति उत्साह में बोलते हैं या फिर उत्साह रस में आपने देखा, वीर रस में देखा होगा, जब उत्साह होता है तो शत्रु को ललकारने के लिए, या आप मुझसे कहो कि बस मैं मैं ही बन सकता हूं अध्यापक, कोई और नहीं, तो क्या होता है, हम वाणी से अपनी बात को व्यक्त करते हैं तो वो अनुभाव का पार्ट बन जाता है। फिर है आहार्य, मैंने कल भी बताया था, जब वस्त्र पहन के हम आप जब भी बाहर निकलते होंगे, कहीं प्रॉपर जाते होंगे, तो क्या करते हैं, वस्त्रों के द्वारा अपने आप को मेंटेन करते हैं। ऐसे ही कभी-कभी रसों में, अब अध्यापक बन जाओगे तो घर के ड्रेस में तो बिल्कुल आप नहीं जाओगे, उस अध्यापक के होने को आप वस्त्रों से कहीं ना कहीं व्यक्त करोगे। तो ठीक ऐसे ही जब हम जिस रस में होते हैं उसके अनुसार उस, उस वस्त्र को या दिखा के अपने उत्साह को, अपने आ, आ, कहते हैं रति को या किसी भी भाव को दिखाने के लिए हम व्यक्त कर सकते हैं। तो ये हमारा अनुभाव है। अगला हम चलते हैं, चूंकि प्रश्न बनता है कई बार, और ये प्रश्न चूंकि 33 की संख्या मैंने आपके सामने लिखी है, लेकिन कभी-कभी आपको याद नहीं रहेगा। तो याद क्या रखना है, आपको याद रखना है नौ अस्थाई भाव, आपको याद रखने हैं आपके अनुभाव के चार भेद, उसके आठ भेद। इनको याद नहीं भी आप करेंगे तो जो नहीं याद किया है अगर वो आया है तो संचारी भाव होगा, और जो याद किया है उसका तो आपको अर्थ पता ही है कि अगर हमसे सात्विक अनुभाव पूछा गया है तो आठ होंगे, आठों के नाम यहाँ पे नहीं है। स्थायी भाव नौ होंगे, नौ इसमें से एक मात्र आपके पास आएगा, उसकी मैं बात करूंगी। यहाँ पे जो निर्वेद शब्द है, एकमात्र कॉमन शब्द मिलेगा, बाकी आपको यहाँ पे नहीं मिलेंगे। तो अगर 33 के नंबर्स आपको याद नहीं हो रहे हैं तो बिल्कुल याद करने की जरूरत नहीं है, बाकी जितना है उसको याद कर लेंगे। तो इसमें से कोई शब्द अगर आएगा कि कौन सा संचारी भाव है, तो जो अनुभाव ना हो, जो विभाव ना हो, जो आपका स्थायी भाव ना हो, रस ना हो, वो क्या होगा? संचारी भाव होगा। तो आपको इसको याद करने की नहीं बस, लेकिन बात समझना है कि उत्तर 33 की संख्या याद रखनी है।
कि 33 की ही संख्या संचारी भावों की सही होगी। उसके बाद आपके सामने 33 शब्द लिखे हुए हैं जो संचारी भाव या व्यभिचारी भाव। अब इनका नाम संचारी क्यों है? तो संचरण, जो किसी भी रस में अनायास आपके मन में आ जाए, इसीलिए इनको व्यभिचारी कहा गया है। व्यभिचारी का अर्थ क्या होता है? जो व्यक्ति कहीं एक जगह डिगाना हो, कई जगहों पे उसका मन लगता हो, एक भाव में न रहता हो। तो यहाँ पे क्या हो गया? हर्ष। हर्ष हम कब महसूस करते हैं? श्रृंगार रस में भी देखोगे कि हर्ष है वहां पे, उत्साह में भी है, आपके भक्ति में भी आएगा। तो ये भाव कहीं भी हर जगह पहुंच जाए, ऐसा नहीं कि श्रृंगार रस में ही हर्ष होगा, कई सारे रस में शोक को छोड़ के हर्ष का भाव आएगा। फिर है विषाद, तीसरा है त्रास, लज्जा, ग्लानि, शंका, असूया। असूया क्या होता है? जब हम किसी व्यक्ति के प्रति द्वेष दिखाते हैं तो द्वेष के भाव को असूया कहते हैं। अमर्ष, मोह, गर्व, उत्सुकता को औत्सुक्य, शब्द क्या है इसका? औत्सुक्य, जिसको मैंने उत्सुकता शब्द के रूप में लिख रखा है। उग्रता, चंचलता को ही चपलता कहते हैं। दीनता, जड़ता, आवेग, निर्वेद, मति, धृति, विबोध, वितर्क, श्रम, आलस्य, निद्रा, निद्रा, स्वप्न, स्मृति, मद, उन्माद, अहित्था, अपस्मार, व्याधि और मरण। ये 33 आपके स्थायी भाव, संचारी भाव, सॉरी स्थायी भाव नहीं बल्कि संचारी भाव जो संचरित होते हैं हर एक रस में। तैंतीसों के नाम याद रखने की जरूरत नहीं है आपको, लेकिन बस ये ध्यान रखना है कि वे शब्द जो विभाव, अनुभाव, स्थायी भाव में नहीं होंगे वो हमारे किस में आएंगे? संचारी भाव में। एक निर्वेद जो शब्द है ये आपका स्थायी भाव आता है, और इसी निर्वेद को हम शांत रस में जब देखेंगे तो बस एक शब्द है जो स्थायी भाव और संचारी भाव दोनों में कॉमन रूप में मिलता है। इसके बाद सबसे जरूरी प्रश्न जो बनता है वो आपके स्थायी भावों को लेके बनता है। स्थायी भाव कितने? कल भी मैंने आपसे कहा था कि संख्या मात्र 9 याद रखनी है कि 9 की संख्या, और वो कौन-कौन से हैं? स्थायी और स्थायी दो तरह शब्द लिखा हुआ है यहाँ पे। बहुत से पुस्तकों में आपने देखा होगा कि अस्थायी लिखा होता है, य पे दीर्घ ई की मात्रा, और बहुत जगहों पे ई दीर्घ रूप में लिखी होती है। अब आपको ये समझना है, जब भी मैं कहती हूँ कि किसी भी शब्द को उच्चारण करिए, उच्चारण से आपका सही शुद्ध वर्तनी की जो अशुद्धियां हैं वो दिख जाती हैं, आपको महसूस हो जाती हैं। जो सही बोलता है वो सही कभी सही ही लिखेगा, गलत नहीं लिखेगा। तो यहाँ पे अस्थाई हम उच्चारण करते हैं तो दीर्घ ई का उच्चारण आता है, य पे ई का उच्चारण नहीं आता है। तो शुद्ध कौन सा है आपका? स्थायी भाव।
ठीक है, आप बोल के देखेंगे तो आप शुद्ध उच्चारण स्वयं करेंगे तो लिखेंगे भी स्थायी, ई है, य पे ई का रूप नहीं आता है। तो ये भी लिखा दिखेगा आपको और ये भी दिखेगा। आपको ये मान के चलना है कि जिसमें दीर्घ ई है वो मेरा शुद्ध शब्द है। अब संख्या पहला है रति। रति जो शब्द है जो प्रेम को दिखाता है, रति का तात्पर्य प्रेम से है और वो रस कौन सा है? श्रृंगार रस। किस रस का स्थायी भाव है? श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति। ये नौ प्रश्न बनते हैं कि निम्न विकल्पों में से श्रृंगार का स्थायी भाव कौन है, तो आपका उत्तर मात्र रति होगा। अगर विकल्प में पूछा गया है कि इन चार विकल्पों में से उत्साह का, उत्साह किसका स्थायी भाव है, तो आपको याद रखना है कि उत्साह वीर रस का ही स्थायी भाव होगा। अगर आपसे पूछा गया कि क्रोध किसका स्थायी भाव है, तो क्रोध रौद्र रस का ही स्थायी भाव, मतलब नौ स्थायी भाव आप रसों के साथ याद रखेंगे और उन नौ प्रश्न के रूप में आपके समक्ष आते हैं। ये नौ शब्द, नौ रस आपके नौ प्रश्नों को बनाते हैं और नौ प्रश्नों का उत्तर मात्र इन्हीं शब्दों को याद रख के आप दे सकते हैं, कुछ और उसमें नहीं करना है। चलिए, तो रतिका श्रृंगार रस, श्रृंगार प्रेम, जो श्री श्रृंगार को ही हमने रसराज की संज्ञा दी है। क्या बोला है इसको? श्रृंगार रस अर्थात रसराज। रसराज क्यों? क्योंकि प्रकृति में प्रेम ही सर्वाधिक आपको दिखता है और प्रेम के कारण ही बाकी सारे रस उत्पन्न होते हैं। अगर आप किसी को प्रेम नहीं करेंगे तो आपके मन में न कभी करुणा होगी, न कभी भय होगा, न कभी शोक होगा, न कभी अन्य रस उसमें आएंगे, क्योंकि आप तो इस संसार से अलग ही हो गए। तो जो प्रेम है इसीलिए उसको रसराज की संज्ञा देते हैं। और प्रेम को, श्रृंगार रस को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें एक संयोग और दूसरा वियोग। बच्चों, आपने बहुत बार देखा होगा कि 9 और 11 की संख्या मिलती है। यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि 9 से जो संख्या 10 11 बन जाती है उसमें वात्सल्य और भक्ति दो शब्दों को बढ़ा लिया गया था। दसवां कह दिया गया कि वात्सल्य रस और ग्यारहवां भक्ति रस। अलग से नंबरिंग आपको बढ़ी हुई बहुत सी पुस्तकों में दिखती है, लेकिन आपको ये ध्यान देना है कि जब हम श्रृंगार की बात कर रहे हैं तो प्रेम वो पुत्र के लिए भी वैसा ही होता है जैसा हमें अन्य के लिए, क्योंकि प्रेम को तो हम डिवाइड नहीं कर सकते हैं, बस महसूस करने का तरीका अलग है। तो हम श्रृंगार में ही उसको वात्सल्य को श्रृंगार, वात्सल्य श्रृंगार के अंतर्गत उसको रख देते हैं, तो उसी का वो उपभेद हो जाता है, इसलिए अलग से पढ़ने की उसको जरूरत नहीं है। संख्या आपको नौ। और जो भक्ति है वो शांत रस में, अब शांत क्या है? निर्वेद इसका क्या है? स्थायी भाव। निर्वेद का मतलब जब आप माया मोह या संसार के हर जितने भी भाव हैं उससे एकदम स्थिर हो जाएं।
जब आपको लगे कि ये सब कुछ जो चल रहा है वो अपने अनुसार चलेगा, तो इसमें हमारा कोई योगदान नहीं है। तो आप जब ईश्वर की तरफ विमुख हो, उन्मुख होते हैं तो आप एकदम निर्वेद के भाव में होते हैं। तो भक्ति भी वही है, तो इसको भी हम उसी में समाहित कर लेते हैं। तो आपको नौ ही याद रखना है। भले ही अगर पूछा गया दसवां प्रश्न कि वात्सल्य रस का स्थायी भाव क्या है, तो आप ये नहीं सोचो कि मैम ने कहा था कि वात्सल्य रस श्रृंगार में आता है, तब आपको चूंकि वात्सल्य और श्रृंगार का स्थायी भाव रति है, तो वात्सल्य का भी स्थायी भाव रति हो जाएगा। अगर भक्ति का पूछ लिया आपसे कि भक्ति का स्थायी भाव क्या है, तब आपका, चूंकि मैंने कहा शांत रस के अंतर्गत, तो उसी का स्थायी भाव आप उसको दे देंगे, उसमें संशय या उलझन होने की कोई जरूरत नहीं है, आप उसके अंतर्गत उसको रख देंगे। और अगर वात्सल्य में एक बार प्रश्न पूछा हुआ है आपसे कि संयोग वात्सल्य किस शब्द में है, किस पंक्तियों में है, तो जब चूंकि हमने कहा श्रृंगार में दो भेद हैं, संयोग और वियोग, तो वो आपके वात्सल्य रस में भी होगा। जैसे प्रेमी प्रेमिका आपस में मिलते हैं, दूर होते हैं, वैसे माँ और पुत्र का भी संयोग और वियोग होता है, तो उसको हम उसके अंतर्गत दो भागों में वहां भी देखेंगे। तो कुल नौ रस, नौ अस्थायी भाव, प्रश्न की दृष्टि से नौ बनने वाले प्रश्न। याद क्या रखना है? श्रृंगार का स्थायी भाव रति, हास्य रस का स्थायी भाव हास, करुण रस का स्थायी भाव शोक, रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध, वीर रस का स्थायी भाव उत्साह। बच्चों, कई बार प्रश्न पूछा जाता है वीर रस से। वीर रस के चार भेद हैं, जिसमें धर्मवीर, दयावीर, दानवीर और मैं इसको लिख दूं कौन कौन से, दयावीर, धर्मवीर, दानवीर और दया, धर्म, दान। एक इसमें भेद है, जब मैं इसकी चर्चा करूंगी आपके रसों के उदाहरणों के साथ तो उसकी हम बात करेंगे, ठीक है। तो उसके भेदों में आ जाएगा। फिर है भयानक रस, जिसका अस्थायी भाव भय है। विभत्स रस, जिसका अस्थायी भाव जुगुप्सा है। जुगुप्सा, जब आप किसी चीज को देखते हो आपके मन, आपका मन खराब हो जाए उस स्थिति को देख के, जैसे अचानक आपका नाली में पैर पड़ जाए, नाली बहुत गंदी हो, तो क्या होगा, जो आपके मन में भाव आता है जुगुप्सा का, घृणा का, वो विभत्स रस को दिखाता है। फिर है अद्भुत रस, रस, जब हम चमत्कार को देखते हैं, ईश्वरीय सत्ता या उसके ऊपर की सत्ता का हम अवलोकन करते हैं, तो वहां पे जब विस्मित हो, जो इस संसार से ऊपर की बातें हो, संसार से ज्यादा पारलौकिक हो जाता है, वहां पे अद्भुत रस हमें दिखाई देता है। फिर है शांत, शांत रस, जो कि भक्ति को दिखाता है, उसका अस्थायी भाव निर्वेद। तो ये हमारे कुल नौ रस और नौ रसों में नौ स्थायी भाव जो प्रश्न के रूप में आपके एग्जाम में आते हैं। इसके अगली क्लास में मैं बात करूंगी आपसे रसों के परिभाषा के साथ उनके उदाहरणों की। क्योंकि आपको मैं हर बार कहती हूँ उदाहरणों को याद करने की जरूरत नहीं है। अगर आप ये जानते हैं कि श्रृंगार का स्थायी भाव रति है, तो आपका परिभाषा क्या हो गया कि जब विभाव, अनुभाव और स्थायी संचारी भाव मिलके रति नामक अस्थाई भाव को उत्पन्न करते हैं तो श्रृंगार रस होता है। इतनी सी परिभाषा है तो सब में परिभाषा ऐसी ही बनेगी, बस उदाहरणों को पहचानने की सामर्थ्य आपको प्रकट होनी है, करनी है अपने अंदर, जिससे एग्जाम में कोई भी उदाहरण आए आप उसको पहचान सकें। तो अगली चर्चा करेंगे हम क्लास में उनके उदाहरणों को लेके। तब तक पढ़ते रहिए और इन सारे प्रश्नों को अपने अनुकूल बनाना है, अनुरूप बनाना है कि ये नौ शब्द नौ प्रश्न कैसे बनते हैं। ये अगर आपने सीख लिया तो हर क्लास में, हर एग्जाम में आप कभी सही उत्तर से दूर नहीं होंगे। हर बार यही कहती हूँ, तथ्यों को प्रश्न के रूप में तब्दील करिए, आपको परीक्षा में बहुत सहायता मिलने वाली है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इन रसों के उदाहरण परिभाषा के साथ जो आपके परीक्षा में बहुत ज़रूरी हों। तब तक हमारे Galaxy Teacher's Classes को सब्सक्राइब करते रहिए, देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए और साथ ही साथ आपके जो सुझाव हैं, जो आपके उलझने हैं, जो संशय हैं, जो आप हमसे पूछना चाहते हैं, वो कमेंट बॉक्स में करते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।